तो यहाँ पर दोस्तों Realme की तरफ से ये आपको एक छोटा सा येलो कलर का डिब्बा मिलता है। इसमें हमारा जो स्मार्ट प्लग है और ये बढ़िया क्वालिटी का है, मैंने पहले भी इसको चेकआउट कर रखा है। और यहाँ पर थोड़े आपको डिब्बे के ऊपर स्पेसिफिकेशन हाईलाइट किए गए हैं, तो इनको नज़रअंदाज करते हुए हम इसको पहले खोल लेते हैं और खोलने के बाद आपको इसे सेटअप करके भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसको थोड़ा सा ऐसे रैपर को हटाते हैं, तो यहाँ पर नीचे हमारा जो बॉक्स है ओपन हो जाएगा। बॉक्स को ओपन करने के बाद दोस्तों हम इसको Realme का जो यूज़र मैनुअल होती है वो आपको यहाँ पर मिलेगी। यहाँ पर आप अलेक्सा और गूगल डॉट से किसी से भी इसको पेयर कर सकते हो और ये स्मार्टली वर्क करेगा। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमें बीच में मिल जाता है हमारा स्मार्ट प्लग, तो इसको भी हम ओपन कर लेते हैं। और नीचे आपको इसमें एक छोटा सा कुछ भी नहीं मिलता, बस खाली डिब्बा है। और यहाँ पर दोस्तों हम इसको अभी देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा कुछ ये Realme का जो स्मार्ट प्लग है आपको देखने को मिलता है। बढ़िया क्वालिटी का दोस्तों यहाँ पर आपको जो आउटपुट है वो भी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पर हाईलाइट की हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। अच्छी वोल्टेज वाला आप चीज़ है यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर बिल्ड वगैरह बहुत अच्छी है। और यहाँ पर इसको हम स्मार्ट प्लग वगैरह को कनेक्ट करके दिखाएंगे मोबाइल के साथ, या जो भी चीज़ें हैं जिसके साथ भी आप पेयर करना चाहते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे पास एक लाइट की पुरानी डिब्बी पड़ी हुई थी, तो इसमें मैं आपको इसे कनेक्ट करके अपने मोबाइल फ़ोन के साथ इसको कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको Realme plug जो है इसके नीचे एक बटन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर इस बटन को आपने प्रेस कर देना है। बटन को दबाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्लग इन कर देना है अपने लाइट की डिब्बी में। यहाँ पर आपको देखना है कि आपको जो लाइट ब्लिंक हो रही है रेड कलर की या नहीं। अगर ये ब्लिंक हो रही है तो ठीक है, अगर ये ब्लिंक नहीं होती तो आपको नीचे वाला बटन दबा देना है। तो यहाँ पर दोस्तों इतना करने के बाद अभी आपको अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको Realme link app को सर्च कर लेना है और आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपने इसको इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपने इसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसको सीधा ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइन अप कर लेना है, अगर आपने साइन अप नहीं कर रखा तो। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी साइन अप भी कर रखा है, तो यहाँ पर सीधा मैं इसको लॉगिन वगैरह भी ऑलरेडी कर रखा हूँ। तो यहाँ पर मुझे प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको येस कर देना है टर्न ऑन। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आपको सबसे पहले अपने वाईफाई को ऑन करना है। वाईफाई को ऑन करने के बाद दोस्तों अभी आपको किसी भी वाईफाई से कनेक्ट हो जाना है। मान के चलिए अगर आपके पास दो फ़ोन हैं, जब आपके मम्मी डैडी के पास फ़ोन है तो आप उस फ़ोन का HOTSPOT ऑन करके भी आप वाईफाई को ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों वाईफाई ऑन करने के बाद, कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर प्लस के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर add a new device click कर लेना है। तो यहाँ पर नीचे आपको पावर सेविंग के बटन पर जाना है और यहाँ पर आपको Realme smart plug मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली से कनेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपको गॉट it पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप गॉट it पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो वाईफाई है उस पर इंटरनेट चल रहा हो, मतलब आपके दूसरे फ़ोन पर भी इंटरनेट चलना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपके अपने वाईफाई जो भी आप कनेक्ट करोगे तो उसका यहाँ पर पासवर्ड आपको फिल कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड वाईफाई का एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर अभी आपको ब्लिंक रेड लाइट पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर थोड़ा पेयरिंग हो रही है, ये मेरे इस डॉट के साथ, मतलब कि मेरे प्लग के साथ। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने पहले फ़ोन पर ट्राई किया तो वहाँ पर हो नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने अपने दूसरे सैमसंग के मोबाइल में ट्राई किया। तो यहाँ पर मैंने दोस्तों अपने प्लग इन का लगभग तीन से चार बार बटन दबाया और ये लाइट ब्लिंक होने लग गई। तो यहाँ पर दोस्तों ये आप देख सकते हो कि यहाँ पर सेटअप कंप्लीट होने वाला है। तो यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक किया, तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कनेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर कनेक्ट होने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिकली ये सेटअप होने लग जाएगा। तो जब ये सेटअप हो जाएगा तो यहाँ पर ब्लू कलर का जो लाइट है वो ब्लिंक होने लग जाएगा। बस दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पर इस बटन को आपने तीन से चार बार दबा देना है तो ये लाइट जो होगी ब्लिंक होने लग जाएगी। तो दोस्तों ये सेटअप जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों आपको डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको I agree कर देना है। I agree करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी अपडेट वगैरह आते हैं तो यहाँ पर आप उसको अपडेट कर लीजिए। अपडेट होने के बाद दोस्तों ये बहुत बढ़िया से वर्क करेगा। तो यहाँ पर मैं अपडेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप अपडेट वगैरह कर लोगे तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास ये वाला सारा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पर फिर आप इसको टर्न ऑफ एंड ऑन कर सकते हो, ठीक है, रिमोटली। और यहाँ पर आप टाइमर को भी सेट कर सकते हो, जब भी आप चाहेंगे तब ये आपका जो स्विच है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। ये भी आप सेटिंग कर सकते हो। और यहाँ पर शेड्यूल का ऑप्शन आता है तो ये भी यही काम करता है बिल्कुल सेम। तो यहाँ पर दोस्तों ये टाइमर का दोस्तों ऐसा होता है कि यहाँ पर अगर मान के चलिए यहाँ पर आपने 20 मिनट का टाइम लगा दिया तो ये ऑटोमेटिकली 20 मिनट के बाद बंद हो जाएगा, ठीक है। तो शेड्यूल का मैंने आपको बता दिया, टाइमर का बता दिया, और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इसको सेटअप कर सकते हो। तो thank for watching this video guys.